Hello everyone, welcome back to my channel all rounder. आज मैं आपके सामने बहुत ही प्यारी स्टोरी लेकर आई हूँ। आशा है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मैं बता दूँ कि मैं इंग्लिश स्टोरीज लेकर आती हूँ, english reading practice कराती हूँ, साथ ही वर्ड मीनिंग बताती हूँ जिससे कि आपकी vocabulary इम्प्रूव हो। साथ ही मैं ट्रांसलेट करके बताती हूँ hindi में, जिससे कि आपको स्टोरी अच्छे से समझ में आए। तो चलिए अब हम हमारी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। का नाम है a stranger in garden. एक स्ट्रेंजर अजनबी, इन में garden बगीचा। a stranger in garden बगीचे में एक अजनबी। Once after diligently hard work, a gardener happily went with his son to his garden to bring the fruits which he had been caring for a long time. Once एक बार, आफ्टर बाद, डिलीजेंटली हार्ड वर्क कठिन मेहनत या फिर कड़ी मेहनत, अ एक गार्डनर यानी कि माली, हैप्पीली खुशी से वेंट गया, विथ के साथ, his सन उसके बेटे, विथ his सन यानी उसके बेटे के साथ, his garden उसके बगीचे, ब्रिंग लाने, फ्रूट्स फल, विच जिनकी ही वह, हैड बीन ये हेल्पिंग वर्ब है, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का ये हेल्पिंग वर्ब है। हाँ, केयरिंग यानी कि देखभाल, फॉर यानी के लिए या फिर के बारे में, अ एक लॉन्ग टाइम यानी कि लंबे समय से। Once after diligently hard work, a gardener happily went with his son to his garden to bring the fruits which he had been caring for a long time. एक बार कड़ी मेहनत के बाद एक माली खुशी-खुशी अपने बेटे के साथ उन फलों को लाने के लिए अपने बगीचे में गया जिनकी वह लंबे समय से देखभाल कर रहा था। As he reached there, as जैसे ही वह रिच्ड पहुंचा, देर वहां, एज ही रिच्ड देर जैसे ही वह वहां पहुंचा, he was astounded to see a stranger picking the fruits without informing anybody. He वह, was ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है इसलिए हेल्पिंग वर्ब was आया है। एस्टॉन्डेड यानी कि आश्चर्यचकित, सी देखा, अ एक स्ट्रेंजर यानी कि अजनबी, पिकिंग यानी कि तोड़ते हुए, फ्रूट्स यानी कि फल, विदाउट यानी किसी भी, हम्म, इन्फॉर्मिंग यानी कि इजाज़त लेना विदाउट इन्फॉर्मिंग यानी कि बगैर इजाज़त या फिर बिना किसी के बताए। एनीबडी यानी कि किसी के हम्म किसी के। <clears throat> विदाउट इन्फॉर्मिंग एनीबडी यानी कि बिना किसी के बताए। He was astounded to see a stranger picking the fruits without informing anybody. वह एक अजनबी को बिना किसी के बताए फल तोड़ते देखकर आश्चर्यचकित रह गया। He went berserk and shouted. He वह वेंट गया, बर्सर्क उन्मत्त एंड और शाउटेड चिल्लाया। He went berserk and shouted. वह उन्मत्त हो गया और चिल्लाया। हे यू, हे अरे यू तुम, हे यू अरे तुम, what are you doing, what क्या, आर है यू मतलब कि तुम या फिर आप, डूइंग यानी कि कर रहे, ऑन माई ट्री, ऑन यानी पर, माई यानी मेरे, ट्री यानी पेड़ या फिर झाड़ या फिर वृक्ष। What are you doing on my tree, तुम मेरे पेड़ पर क्या कर रहे हो। Aren't you ashamed of stealing fruits? Aren't ये प्रश्नार्थी वाक्य है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग हुई है इस वाक्य की, हम्म, इस सेंटेंस की, और ये निगेटिव है सेंटेंस, इसीलिए एन अपोस्ट्रोफी टी ये आया है हेल्पिंग वर्ब के साथ में। यहाँ अरंट यू यानी आप यानी तुम, अशेम्ड यानी कि शर्म, ऑफ यानी के, स्टीलिंग यानी के चुराना, फ्रूट्स यानी के फल। Aren't you ashamed of stealing fruits, तुम्हें फल चुराते शर्म नहीं आती। The stranger replied, the stranger अजनबी, रिप्लाइड उत्तर दिया या फिर जवाब दिया। द स्ट्रेंजर रिप्लाइड, अजनबी ने उत्तर दिया। Everything is of God and I am God's servant. Everything सब कुछ, इज है, हम्म, ये प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस इसलिए इज हेल्पिंग वर्ब आया है। ऑफ यानी का, गॉड यानी के देवता या फिर देव एंड और आई यानी कि मैं एम हूँ हम्म, ये प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस ले हेल्पिंग वर्ब एम आया है। गॉड्स यानी कि भगवान का अल्लाह का हम्म अपोस्ट्रोफी एस यानी इसलिए का आया है हाँ भगवान का या फिर अल्लाह का। सर्वेंट यानी कि सेवक। Everything is of God and I am God's servant सब कुछ ईश्वर का है और मैं ईश्वर का सेवक हूँ This answer baffled him and again he shouted at the stranger. This is answer उत्तर या फिर जवाब बैफल्ड यानी कि चकित हिम यानी वह एंड यानी और अगेन यानी फिर से ही यानी वह शाउटेड यानी कि चिल्लाया एट यानी पर स्ट्रेंजर यानी कि अजनबी। This answer baffled him and again he shouted at the stranger. इस उत्तर से वह चकित हो गया और फिर से वह अजनबी पर चिल्लाया। But the stranger continued picking fruits. But लेकिन स्ट्रेंजर अजनबी कंटिन्यूड जारी रखा पिकिंग फ्रूट्स फल तोड़ना। But the stranger continued picking fruits लेकिन अजनबी ने फल तोड़ना जारी रखा। After pondering the gardener asked his son to bring a rope and a stick. After बाद में पॉन्डरिंग विचार कर, विचार करना विचार गार्डनर यानी कि माली आस्क्ड कहा ही सन उसके बेटे से ब्रिंग यानी कि लाने के लिए अ एक रोप यानी कि रस्सी एंड यानी और अ एक स्टिक यानी कि छड़ी या फिर लकड़ी <clears throat> या फिर डंडा। After pondering the gardener asked his son to bring a rope and a stick. विचार करने के बाद माली ने अपने बेटे से रस्सी और छड़ी लाने के लिए कहा। And and began to beat the stranger. And और बिगेन शुरू किया हम्म बीट यानी मारना स्ट्रेंजर यानी के अजनबी। And began to beat the stranger और उस अजनबी को पीटना शुरू कर दिया।
Stop stop what are you doing stop stop रुको रुको। व्हाट क्या आर है यू आप डूइंग कर रहे। Stop stop what are you doing रुको रुको, आप क्या कर रहे हो या फिर तुम क्या कर रहे हो? Don't you fear God don't ये हेल्पिंग वर्ब है हेल्पिंग वर्ब के साथ निगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए एपोस्ट्रोफी टी एन टी आया है हाँ इसलिए डोंट डोंट यानी नहीं यू यानी कि तुम या फिर आप फेयर यानी कि डरते हाँ डरना गॉड यानी कि भगवान से, ईश्वर से, अल्लाह से। डोंट you fear God क्या तुम भगवान से नहीं डरते? The stranger cried the stranger cried horribly the stranger अजनबी क्राइड रोया हॉरिबली बुरी तरह से। The stranger cried horribly अजनबी बुरी तरह रोया। Like you I am also God's servant like यानी कि जैसे यू यानी कि तुम या फिर आप लाइक you यानी कि जैसे तुम आई यानी कि मैं एम यानी कि हूँ हम्म, ये प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है इसलिए हेल्पिंग वर्ब एम आया है। आल्सो यानी कि भी गॉड्स यानी कि ईश्वर का एपोस्ट्रोफी एस है इसलिए का आएगा। सर्वेंट यानी कि सेवक। Like you I am also God's servant आपकी तरह या फिर तुम्हारी तरह मैं भी भगवान का सेवक हूँ। And this world belongs to God and और दिस यानी कि यह वर्ल्ड यानी कि दुनिया बिलोंग्स यानी कि भगवान की है गॉड यानी कि भगवान बिलोंग्स यानी कि भगवान की है। And this world belongs to God और यह दुनिया भगवान की है। The gardener prudently added the gardener Mali prudently added समझदारी से कहा। The gardener prudently added माली ने समझदारी से कहा। So you should not interfere in God's work so इसलिए यू यानी कि तुम या फिर आप शुड यानी कि चाहिए नॉट यानी कि नहीं, ये निगेटिव सेंटेंस है। इंटरफेयर यानी कि हस्तक्षेप हाँ इन यानी में गॉड्स यानी कि ईश्वर के वर्क यानी कि काम। So you should not interfere in God's work इसलिए आपको भगवान के काम में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। Then the stranger realized his mistake. Then तब स्ट्रेंजर यानी कि अजनबी रियलाइज्ड यानी कि एहसास हिज यानी कि उस, उसका या फिर उसकी या फिर अपनी मिस्टेक यानी कि गलती। Then the stranger realized his mistake तब अजनबी को एहसास हुआ अपनी गलती। And apologized for his deed of stealing fruits. And और अपोलोजाइज्ड माफ़ी मांगी फॉर के लिए his deed यानी कि उसके कृत्य के लिए या फिर अपने कृत्य के लिए हाँ डीड यानी कृत्य या फिर काम ऑफ़ यानी कि स्टीलिंग यानी कि चोरी फ्रूट्स यानी कि फल। And apologized for his deed of stealing fruits. और फल चुराने के अपने कृत्य के लिए माफ़ी मांगी। Moral of the story believe in your hard work only. Believe विश्वास इन में योर तुम्हारे या फिर अपने हार्ड वर्क यानी कि कड़ी मेहनत ओनली यानी कि सिर्फ़ या फिर केवल। Believe in your hard work only केवल अपनी मेहनत पर विश्वास रखें। तो चलिए यहीं पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you thanks for watching. अगर से आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए।